Hello students, स्वागत है आपका PIE CLASSES में। आज का टॉपिक Class 10 के लिए worksheet number 31, applications of section formula, वही टॉपिक कंटिन्यू है। सेक्शन फार्मूला आपको पता ही है, वो हम करवा चुके हैं। जिसने वो हमारी वर्कशीट नहीं देखी इससे पहले वाली, उसको देख ले, आपको पता चल जाएगा सेक्शन फार्मूला क्या होता है। आइए डायरेक्ट हम क्वेश्चंस करते हैं। एग्जाम्पल 1, देखिए एग्जाम्पल 1 यहाँ पर हमें दिया हुआ है। इसका मैं आपको फिगर बना देता हूँ कि ये हमारे पास मान लो लाइन है ए और बी। ए हमारे पास ये पॉइंट है और बी हमारे पास ये है। इनको मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, पाँच और माइनस छः और ये माइनस एक और माइनस चार। इसको वाई एक्सिस कट कर रही है। मान लो ये क्या है हमारी वाई एक्सिस, यहाँ पर यहाँ पॉइंट पर कट कर रही है, तो वाई एक्सिस पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है। तो मान लिया ये के रेशियो वन में डिवाइड कर रहा है, let the ratio be के रेशियो वन, ठीक है। तो अब इस पी पॉइंट के मैं सेक्शन फार्मूला की हेल्प से कोऑर्डिनेट्स निकाल सकता हूँ। के की मल्टीप्लाई पहले किससे होगी, माइनस वन से, तो माइनस के आ गया। इधर इधर वाला जो वन है, वन की मल्टीप्लाई किससे होगी, माइनस फाइव से, तो प्लस के फाइव आ गया। नीचे तो सम ऑफ रेशियो होता ही है। अब के की मल्टीप्लाई इधर ये माइनस चार से हो गई, तो माइनस चार के, के की मल्टीप्लाई माइनस छः हो गई, माइनस छः आ गया, तो नीचे के प्लस वन हमारा आता ही है। अब हमें पता है कि वाई एक्सिस पर this point lie on y axis and we know that y axis पर एब्सिसा जीरो होता है। एब्सिसा यानी एक्स, तो एक्स कोऑर्डिनेट कौन सा है, ये वाला, तो माइनस के के प्लस पाँच और, अ, वन अपॉन में के प्लस वन, इसको हमने जीरो के बराबर रख दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करा तो ये चीज़ इससे मल्टीप्लाई होकर हट जाएगी, तो माइनस के के प्लस पाँच जीरो के इक्वल आ गया, तो माइनस के के माइनस के पाँच, तो के की वैल्यू आ गई फाइव। ओके, तो रेशियो क्या बन गया, फाइव रेशियो, फाइव रेशियो वन। अब बाय पुटिंग द वैल्यू, अब ये जो के की वैल्यू है, हम इस वाले इक्वेशन में ये जो पॉइंट आ रहा है इस पॉइंट में हम पुट कर लेते हैं। देखो ये तो जीरो हो जाएगा, इसमें तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं है आपको, आपको सिर्फ इसमें पुट करना है। तो ये तो जीरो होना ही है, तो माइनस के चार को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच से, क्योंकि के की वैल्यू पाँच आई है, तो ये हो गया माइनस के बीस माइनस के छः और पाँच जमा एक, तो आगे क्या हो जाएगा जीरो माइनस के छब्बीस बटे छः, दो से भाग कर दो, तेरह बटे तीन हमारा ये आ जाएगा। सिंपल सा पॉइंट था। नेक्स्ट क्या था, find the coordinates of the points of trisection. Trisection का मतलब किसी लाइन को तीन इक्वल भाग में, इक्वल पार्ट में डिवाइड करना, of the line segment A B. जैसे ये ए है, ये बी है, तो पी और क्यू ऐसे पॉइंट हैं जो ए पी, पी क्यू और ये तीनों पार्ट इक्वल हैं। तो इसका मतलब क्या, हमें पी और क्यू के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। जब पी को देखो तो ये वन पार्ट है और ये डबल पार्ट है, तो पी वन रेशियो टू में इसको डिवाइड करता है। तो अगर मैं उसी के अकॉर्डिंग चलूँ, यानी ये वन है और ये टू है, तो नाउ कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी, तो वन की मल्टीप्लाई माइनस सेवन से ये आ गया इधर, टू की मल्टीप्लाई टू से, इधर आ गया नीचे से सम ऑफ रेशियो, ऐसी वन की मल्टीप्लाई फोर से और टू की मल्टीप्लाई माइनस फोर से। तो इधर तो अब ये इन्होंने डायरेक्ट कर दिया, मैं आपको करके दिखा देता हूँ। माइनस सेवन आ गया, ये minus seven plus four by three, और इधर four minus four by three. देखो minus seven plus four minus के थ्री, माइनस के थ्री को थ्री से डिवाइड करेंगे minus one, four minus four zero, zero को थ्री से डिवाइड करेंगे जीरो। तो पहले पॉइंट आ गए। यही अप्लाई होता है दूसरा। अब जब क्यू की वैल्यू निकालोगे तो ये दो पार्ट हैं और अकेला पार्ट है, तो ये टू रेशियो वन में डिवाइड करेगा, यही बता दिया इसने। तो वही काम है, दो का माइनस सात से मल्टीप्लाई, वन का टू से मल्टीप्लाई, नीचे तो वन प्लस टू ही आना है। अब दो का फोर से मल्टीप्लाई ये आ गया, और दो का वन का माइनस टू से मल्टीप्लाई, तो ये आ गया माइनस के फोर्टीन अपॉन थ्री, ठीक है, और प्लस में टू, और इधर आ जाएगा एट माइनस के सिक्स अपॉन थ्री। तो आ गया भाई माइनस के बारह बटे तीन और छः बटे तीन। तो माइनस के बारह को तीन से भाग करोगे माइनस चार, छः को भाग करोगे दो, तो ये दो पॉइंट्स हमारे पास सिंपल से आ गए। नेक्स्ट कहता find the coordinates of the centre of the circle. ये हमारा सर्कल है और ये हमारा डायमीटर है, ये ए है, ये बी है, ए और बी यानी थ्री और एट, और ये सेवन और फोर, मान लो ओ इसका सेंटर है। तो मिड पॉइंट थ्योरम का यूज कर लेंगे। मिड पॉइंट फार्मूला क्या था, एक्स और थ्री यानी एक्स वन और एक्स टू दोनों को ऐड करो, ये कर रखा थ्री प्लस वन और थ्री प्लस सेवन, उसको टू से डिवाइड कर देना है, और फोर एट और फोर को ऐड करो, उसको टू से डिवाइड कर देना है। दस हो गया, दस को दो से भाग करा पाँच, इधर बारह हो गया, बारह को दो से भाग करा छः, जो सिंपल सा है। तो इस तरह इस तरह से हमने फाइंड आउट कर लिया। नेक्स्ट, अब ये देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन दे रखा है हमें, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि ये चारों पॉइंट एक पैरेललोग्राम के पॉइंट हैं, वर्टिसेस हैं, तो एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आइए मैं इसको आपको एक अलग पेज पर समझा देता हूँ, या चलो यहाँ पर थोड़ी सी जगह है, मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर लेता हूँ और आपको यहीं पे समझ में आ जाएगा, आप तो English Medium के बच्चे हो। तो ये हमने पैरेललोग्राम बना लिया भाई, यहाँ पर ए बी सी और ये डी, ये हमने बना लिया। चलो जी, ये वन टू है, अब ये फोर वन है, फोर वाई सॉरी, ये एक्स और छः है, और इधर ती-, तीन और पाँच है। तो देखो हमें पता है पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स हैं एक दूसरे को मिड पॉइंट पर टच करते हैं, ठीक है। तो अब लिख देंगे according to question from figure, सीधा लिख देना mid point of A C is equal to mid point of, यानी कोऑर्डिनेट्स भी लिख देना, coordinate mid point of A C. ऐसे ही कोऑर्डिनेट्स, ये, ये कोऑर्डिनेट लिखा हुआ, coordinate mid point of B D. अब मिड पॉइंट निकालने का तरीका हमें पता ही है, जब ए सी के मिड पॉइंट निकालेंगे तो ये एक्स और ये भी एक्स वाला पोर्शन है, इन दोनों को ऐड करोगे वन प्लस एक्स बटे टू, ऐसे ही वाई वाई वाला टू प्लस सिक्स बटे टू, और उधर फोर प्लस थ्री बटे टू, और वाई प्लस फाइव बटे टू। तो ये आ गया जी वन प्लस एक्स बटे टू, और इधर देखो दो और छः को आप ऐड करोगे, दो से भाग करोगे चार आ गया, और इधर सात बटे दो आ गया, और ये वाई जमा पाँच बटे दो आ गया। अब ये दो पॉइंट जब सेम हैं तो इनका एक्स यानी एब्सिसा और ऑर्डिनेट पोर्शन बराबर होगा, this portion will be equal to seven by two. तो यहाँ पर मैं ऊपर कर देता हूँ वन प्लस एक्स बटे दो, ये किसके बराबर आ गया सेवन बटे दो, दो से दो कट गया, वन उस साइड चला जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सेवन माइनस वन यानी एक्स की वैल्यू आ गई सिक्स। ऐसे ही वाई वाले में करेंगे, चार किसके इक्वल आ गया वाई प्लस पाँच बटे दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, आठ बराबर वाई जमा पाँच, पाँच इधर आ जाएगा, आठ घटा तीन, ओ सॉरी पाँच वाई, और तो तीन आ गया हमारा वाई। तो इस तरह से ये वैल्यू हमारे पास फाइंड आउट हो गई सिंपली। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में एक ट्रिक लगेगी, वो भी मैं आपको बता देता हूँ क्या ट्रिक है। बहुत सिंपल सी ट्रिक है हमारे पास। क्या था ए एंड बी, ये हमने बना दिया फिगर, ए और बी, इनके पॉइंट्स भी दे रखे हैं भैया, माइनस टू माइनस टू ऐसे कर लो, और इधर टू और फोर। एक पॉइंट है पी यहाँ पर, डायरेक्ट रेशियो ना देखें, यहाँ रेशियो इस तरीके से दे रखा है, ए पी बराबर तीन बटे सात ए बी। तो मैं क्या करूँगा, ए पी को तो मैं इधर ले आता हूँ ए बी के नीचे, और तीन बटे सात को जब इधर ले जाऊँगा तो उल्टा हो जाएगा, ये हो जाएगा सात बटे तीन, और ये हो गया ए बी बटे ए पी। ट्रिक क्या है, दोनों में से एक घटा दो, सात बटे तीन में से भी एक घटा दो और ए बी बटे ए पी में से भी एक घटा दो। तो सात बटे तीन यहाँ एक, एल सी एम तीन आ गया, तो ये हो जाएगा सात घटा तीन एल सी एम लेने पर। ऐसे ही ए बी एल सी एम यहाँ पर ए पी आ जाएगा, नीचे ए पी रहा तो ए बी में से ए पी यहाँ पर घट जाएगा, तो ये आ गया चार बटे तीन। अब देखो ए बी में से ए पी, ए बी क्या है, पूरी लाइन है, और इसमें से ये ए पी इतना पोर्शन काट दोगे तो बी पी बचा, तो ऊपर बच गया बी पी बटे ए पी। इसको थोड़ा सा रिवर्स कर लो क्योंकि ए पी हमारे पास पहले आ रहा है, तो इसको ए पी बटे बी पी अगर मैं लिख दूं तो इधर भी उल्टा हो जाएगा तीन बटे चार, यानी ये तीन रेशियो चार हमारा निकल के आ गया। अब तो पॉइंट निकल जाएंगे। नाउ कोऑर्डिनेट्स ऑफ पी निकालो, तीन की मल्टीप्लाई दो से छः, चार की मल्टीप्लाई माइनस दो से तो माइनस आठ, नीचे तो तीन जमा चार सात ही आएगा। तीन की मल्टीप्लाई चार से बारह, चार की मल्टीप्लाई माइनस दो से माइनस एट बटे सात, तो ये आ गया माइनस के दो बटे सात और ये आ गया चार बटे सात। तो इस तरह से इसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट हमारे हो गए। नाउ लास्ट कहता है, ये सर्कल बना लिया हमने, ये एंड पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स हमें पता है क्या क्या है, फोर पी है और वन जीरो है, और इसकी लेंथ हमें पता है दस। कहता अब पॉइंट निकालो, तो अगर हमें ये पी पता होता तो मिड पॉइंट थ्योरम हम यूज कर लेते, अभी पी हमें पता ही नहीं है। जो ए बी है वो हमें दस दे रखा है, और ए बी की लेंथ अगर मैं डिस्टेंस फार्मूले से निकालूं तो X one minus X two का square plus Y one minus Y two का स्क्वायर, उसका अंडर रूट, तो लगाओ जी अंडर रूट चार में से एक जाएगा, चार माइनस एक का स्क्वायर, और पी में से जीरो जाएगा, पी माइनस जीरो का स्क्वायर, इधर दस, यहाँ से वर्ग हटाएं ये हो जाएगा तीन, तीन, तीन का स्क्वायर नाइन, इधर ये पी स्क्वायर हो जाएगा, इधर से वर्गमूल हटाएंगे, स्क्वायर रूट हटाएंगे तो उधर वर्ग लग जाएगा, ये सौ हो जाएगा, तो पी स्क्वायर आ गया सौ घटा नौ, और पी स्क्वायर आ गया इक्यासी, यानी नाइन का स्क्वायर, तो पी की वैल्यू क्या आ गई नाइन। अब तुम्हें पता चल गए, हैंस कोऑर्डिनेट ऑफ ओ यानी मिड पॉइंट कैसे, चार जमा एक बटे दो और नौ जमा जीरो बटे दो, तो क्या आ गए पाँच बटे दो और नौ बटे दो। तो इस तरह से ये तीनों क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। इनको अपनी कॉपी में कीजिए और अपने अपने टीचर को व्हाट्सएप पर सेंड कीजिए। धन्यवाद।